Hello everyone, welcome back to my channel. तो गाइस, आज मैं आप लोगों के साथ एसी की क्लीनिंग के बारे में कुछ चीज़ें शेयर करने वाली हूँ और एसी को किस तरीके से क्लीन करते हैं वो भी आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। इसका प्रॉपर वीडियो मैंने बनाया है तो वही आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ और आपको बहुत ही हेल्प होगी एसी को साफ़ करने में। तो किस तरीके से एसी को साफ़ करते हैं और इसको कितने दिनों में साफ़ करना है आपको, वो सब मैं आपको बताने वाली हूँ। तो सबसे पहले हम यहाँ से एसी का वायर बंद कर देंगे, स्विच बंद कर देंगे, क्योंकि इसमें करंट वगैरह लग सकता है। तो सबसे पहला काम आप यही करें। उसके बाद इस तरीके से मैंने सीढ़ी ले ली है और सीढ़ी पे चढ़ के, क्योंकि मेरी एसी बहुत ऊपर लगी हुई है, तो आ, मैं इस तरीके से सीढ़ी पे चढ़ के और इसको मतलब साफ़ करूँगी, जो इसमें मतलब बहुत ज़्यादा डस्ट हो जाता है। हफ़्ते में आपको आ, एक से दो बार एसी को क्लीन करना ही पड़ेगा। तो इस तरीके से इस साइड में इसके लॉक्स रहते हैं, आप उस तरीके इसको एकदम से दबा के और बिल्कुल धीरे से खोलें, कोई जल्दबाजी ना करें, वरना इसका ढक्कन जो है वो टूट सकता है, कुछ भी हो सकता है। तो इस वजह से कोई भी जल्दी ना करे, बिल्कुल धीरे से आप इसके दोनों हुक रहते हैं उसको साइड से खोल दें। और जिस तरीके से मैंने खोले हैं, देखिए मैं आपको दिखा भी रही हूँ, जिस साइड से हुक रहते हैं इनको थोड़ा सा दबाना होता है और दबाने के बाद इसको बहुत ही आसानी से ये खुल जाते हैं। तो उसके बाद आप इसको ऊपर कर दें और ऊपर करने के बाद आप देख सकते हो ये बहुत गंदी हो गई थी गाइस। मैंने वीक काफ़ी टाइम हो गया, मतलब वीक में वीक पूरा हो गया और मैंने इसको क्लीन नहीं किया। एक वीक में ही इसमें कितना डस्ट हुआ है वो मैं शेयर करूँगी आप लोगों के साथ कि देख सकते हो आप कितनी गंदी हुई है। इससे क्या होता है ना, अगर आप इस डस्ट को साफ़ नहीं करोगे तो एसी की जो है ना हवा जो है वो रुक जाएगी और हवा बहुत कम हो जाएगी। तो आप सोचोगे कि एसी मतलब ज़्यादा कूलिंग नहीं करेगी। तो आप जब भी मतलब आपको लगे कि वीक में दो मतलब वीक हो गया है तो आप इसको वीक में दो बार ज़रूर क्लीन कर लें। तो इस तरीके से धीरे से आप इसको निकाल लें। इसमें जो जाली रहती है उसको बिल्कुल धीरे से आपको निकालना है। दो जालियाँ इसमें रहती हैं, एक इस साइड और एक उस साइड, दोनों जालियों को आपको निकालना है। दोनों को हम साफ़ करेंगे। तो मैंने पहले वाले को निकाल लिया और आप इसमें डस्ट देख सकते हैं कितना हो रखा है। मतलब सिर्फ मैंने इसको मंडे को साफ़ किया था और अभी फिर से मंडे आ गया है और मंडे को ही मैं इसको फिर से क्लीन कर रही हूँ। तो आप देख सकते हो आठ दिन में ही इसमें कितना सारा डस्ट एकदम से जमा हो गया है। इतनी धूल हो गई थी क्योंकि ऊपर जो फ़ैन रहते हैं वो खींचते हैं गंदगी को, जो धूल होती है, धूल मिट्टी को इसमें आके जमा कर लेती है। तो इस वजह से इसमें जो जाली रहती है ना, उसमें इस तरीके से जो है बहुत सारी धूल जो है वो इकट्ठी हो जाती है। तो आपको इस तरीके से जो है क्लीन करना ही पड़ेगा। और जो एसी लगाने वाले होते हैं वो आपको इस तरीके से बता के जाते हैं कि आपको इस, इसको जो है आठ दिन में एक दो बार इसको क्लीन करना है और ये करना ही करना है। तो आप नहीं करोगे तो आपकी एसी की जो क्लीन कूलिंग है वो बहुत कम हो जाएगी।
तो इस तरीके से मैं आपको हाथों से भी दिखा रही हूँ कितना सारा डस्ट आप देख रहे होगे। और अभी मैं इनको आपको क्लीन करके दिखाऊँगी। आप क्लीन करोगे ना इनको बहुत ही मतलब ये जाली जो रहती है बहुत ही मतलब हल्की रहती हैं। तो आपको ऐसा नहीं है कि मतलब बहुत ही ज़्यादा सख्त हाथों से इसको क्लीन करना है, बिल्कुल मतलब धीरे धीरे से सॉफ्ट हाथों हाथों से ही आपको इसको क्लीन करना है। जिस तरीके से मैं कर रही हूँ हाथों से, हाथों की हेल्प से वैसे ही आपको करनी है। केयर करना है क्योंकि ये बहुत ही नाजुक चीज़ें होती हैं, अगर इसमें से कुछ भी टूट फूट गया तो वो बहुत खर्चे वाला काम हो जाएगा आपके लिए। तो जो भी चीज़ें मैं आपको बता रही हूँ बहुत बहुत ही केयरफुल आप करें इन चीज़ों को। तो आप देख सकते हैं मैंने इस तरीके से पानी से पहले इसको धो लिया है, इसका जो ऊपर की जो गंदगी थी वो हटा दी है। उसके बाद मैंने यहाँ पे जो गंदा ब्रश रखा था मेरे पास तो मैं उसको इस तरीके से यूज करूँगी। आप कोई भी गंदा ब्रश ले लें और उस तरीके से, इस तरीके से आप जालियों पे हल्के हाथों से थोड़ा सा फेर दें, जिससे क्या होता है ना जो अंदर गंदगी फंसी रहती है वो भी निकल जाती है, जैसे कि मैं निकाल रही हूँ उसी तरीके से। तो इसी तरीके से सारी गंदगी हमें निकाल के साफ़ करनी है और आप देख सकते हो कितना गंदा हो रहा है, खुद ही आप देख रहे हो। और उसके बाद हम इसको सादा पानी से मतलब धो के एकदम और सूखने के लिए रख देंगे। तो गाइस देख सकते हैं आप अभी कितनी क्लीन हो गई है और इससे थोड़ी देर पहले आप देख सकते हैं कितनी गंदी थी और कितना साफ़ हो गई है एकदम, मतलब कुछ इसमें अब दिख नहीं रहा है, बिल्कुल भी इसमें गंदगी नहीं दिख रही है, एकदम क्लीन हो गया है। और अभी हमें वापस से हम इसमें एसी में इसको फिट कर देंगे। और इसको लगाना कैसे, लगाना बहुत ईजी है। आपको क्या करना है ना, इसमें इसमें जो है ना इसका सेप पहले से ही बना हुआ होता है, आपको इसमें कुछ करना नहीं है। इसमें जो गोलाई होती है ना तो उसका गोला, गोलाई का आकार अपने आप उसमें बना होता है। बस यहाँ पे एक थोड़ा सा लॉक टाइप का बना हुआ है, जैसे गोलाई में एक लॉक बना हुआ है, उसी में आपको फंसा के और उसको घुमाते जाना है। कुछ भी नहीं करना है, बहुत ही आसानी से लग जाता है। और बहुत थोड़ा सा केयर तरीके से लगाएं, कोई जल्दबाजी ना करें क्योंकि बहुत बहुत कोमल होती हैं वो, बहुत ही मतलब मतलब अगर आप थोड़ा भी इसमें जल्दबाजी करोगे तो ये टूट सकती हैं और बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है आपका, तो इस वजह से। और इसमें कुछ नहीं रहता, नीचे से थोड़ा सा हल्का सा लॉक रहता है, उसमें आपको ऊपर करके और नीचे फंसा देना है, जैसे कि मैं मैं लगा रही हूँ उसी तरीके से थोड़ा सा ऊपर करके और इसको उसी लॉक में फंसाना है, बस इतना ही करना है। जैसे मैंने एसी का निकाला और जैसे आपको लगा मतलब लगाया, वो दोनों ही चीज़ मैंने आपको दिखाई इसमें। आप इसको आसानी से लगा सकते हैं, खोल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बस जो उसका ऊपर का मेन रहता है, जो अभी मैंने खोल के दिखाया था आपको ऊपर वाला, उसको दबाने में आपको ऐसा लगेगा जैसे कि ये टूट गया है, लेकिन ऐसा कुछ होता नहीं है। उस थोड़ा सा लगाते टाइम थोड़ा सा आवाज़ करता है, उसके बाद वो वापस वैसे के वैसा हो जाता है। तो जैसे ही उसकी सेकंड वाली जाली है उसे भी मैं लगा दूँगी, जैसे मैंने उसको लगाया था उसी को मैं उसी तरीके से सेम उसी स्टाइल में इसको लगा दूँगी। कोई भी इसमें वो नहीं करना है, जैसे इसमें लॉक बना हुआ है घुमा घूम में, वैसे ही लॉक में इसको भी फंसा के और उसकी गोलाई में ही उसको जो है लगा देना है। और वो जैसे लॉक इसमें नीचे लगे उसी लॉक में फंसा के आपको लगाना। जैसे आप थोड़ा सा ऊपर करोगे, ऊपर करके फिर नीचे की साइड खींचोगे तो वो प्रॉपर तरीके से फिक्स हो जाएँगे। इनको फिक्स करके ज़रूर लगाना, ऐसे नहीं कि वो मतलब आपको लगे कि लग गई है लेकिन वो लगे ना तो वो गड़बड़ हो सकती है। तो इस वजह से आप उसको लॉक में एकदम से फंसा दें। तो मेरी तो बिल्कुल लग लग चुकी है, जैसे मैं मुझे लगानी थी वैसे मैंने इसको लगा दिया है। अभी दोनों जाली मेरी एकदम सेट हो गई हैं और इनको थोड़ा सा ड्राई होने के बाद ही लगाएं, तो एसी में पानी वानी ना चला जाए इस वजह से। अब हम क्या करेंगे, जब ऊपर का इसका जो ढक्कन रहता है ना, जो इसका मेन ढक्कन है, उसको हम लगाएंगे। इसको लगाते टाइम थोड़ा सा लगेगा, इसको थोड़ा सा ज़ोर से प्रेस करना पड़ता है, जिसको लगाते टाइम आपको ऐसा लगेगा कि जैसे कि झटका सा लगता है कि ये टूट गया, लेकिन ये ऐसा होता नहीं है, इसको झटके से ही लगाना होता है। इसके साइड में लॉक रहता है, उसकी वजह से वो आवाज़ करता है, उस एकदम से उसमें फंस जाता है, तो इस वजह से तो लगाना आपको इसको दोनों हाथों से, बिल्कुल हल्के हाथों से केयरफुल लगाएं, कोई जल्दबाजी ना करें। मैं फिर से बोल रही हूँ, एसी का सवाल है, एसी आपकी आ, मतलब अगर मैं फिर से बोल रही हूँ, अगर आप मतलब थोड़ा जल्दबाजी करो करोगे तो आपका नुकसान हो सकता है, तो इस वजह से। अगर आपको करना नहीं आता है एसी को क्लीन, तो जिसको करना आता है आप उससे करवा लें। तो जैसे मैंने इसको धीरे से लगाया है वैसे ही आप इसको धीरे से लगा दें और बस एसी लग चुकी है और ये बिल्कुल क्लीन हो चुकी है। अब इसमें कुछ नहीं करना है और इसको आठ दिन में आप इसी तरीके से क्लीन कर लें जैसे मैंने किया है। तो बस आज के वीडियो में इतना ही, और ऊपर से थोड़ा सा मैं इसको साफ़ कर दूंगी बस। I hope so आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगे तो do like share and subscribe to my channel guys. मिलते हैं अच्छे से वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।